टायर शोरुम का ताला तोड़कर लाखो रुपए के टायर चोरी सोंबार देर रात चोर हसनपुर बस इस रेंड के पास से एक टायर के शोरुम का ताला तोड़कर लाखो रुपए की चोरी करके ले गए शोरुम मालिक को चोरी का पता मंगलवार सुबा चला शोरूम मालिक ने चोड की सूचना थाना पुलिस को दी सूचना मिलते ही थाना प्रभारी रामवीर सिंघ डागर मौके पर पहुँच गये पुलिस ने मालिक की शिकायत प्रमामला दर्च कर चोड की तलाह शुरू कर दी है जानकारी के नुसार गाउं भीडू की निवासी हार्दिक ने पुलीस को दी शिकायत में कहा कि उसने हसनपूर बस स्टेंड के निकट टायरों का शोरूम खोला हुआ था उसने बताया कि सोंबार देर राद भाए अपने शोरूम का ताला लगा कर घर चला गया था मंगलबार सुबार उससे सूचना मिली कि उसके शोरूम के ताला तूटे हुए है उसने बताया कि जब उसने शोरूम पर जाकर देखा तो चोर शोरूम में रखे लाखों रुपए के टायरों के चुरा कर ले गए हार्दिक ने पुलिस को दी शिकायत में बताया कि चोर उसके शोरूम में से लगबख साड़े साथ लाख रुपए के टायरों को चुरा कर ले गए है ठाना पिरभाली रामबीर सिंग डागर का कहना है कि पीड तुशोरूम माली की शिकायत पर मामला दर्च करके चोरों की तलास शुरू करदी है उन्होंने कहा कि चोरी हुआ माल वा चोर जल्द पुलिस की ग्रफ्त में होंगे बेंगि शर्ज करने के लिए गेजे रहा हूँ दोर मेरत इज क्टेए करेब कर दोकान में फिर्ट आर के पिर डियुकर git घहारth लिए भी पुज़ें को पुलिस को अपने इतला कर दिया तो अशेट्योग सफ़ों नोकादिकर भी को आपने इंस्पेक्शनों कर के